गोदरेज प्रॉपर्टी आप लोगों को बहुत ही लोअर लेवल पर रिकमेंडेशंस दिया था 1250 के आसपास। वहाँ से आप लोग देखो तो टिल डेट 27% का आपको रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला हुआ है। ये एडवाइस कहीं करीबन दिया था अप्रैल महीने के आसपास, तो आप ज़रूर से वो पिछले लाइव सेशन देख सकते हो, ठीक है। तो स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा रनअप दिखा दिया है। अब स्टॉक के अंदर क्या करना चाहिए? अब मैं सभी टाइम फ्रेम का अगर मैं चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूं तो ये स्टॉक्स ने भी काफ़ी महीनों से कुछ रिटर्न दिया नहीं है, बट अभी जिस तरह से ये स्टॉक के अंदर गिरावट यहाँ पर देखने को हुआ, देखने को मिला हुआ था, एक बार रिट्रेसमेंट भी देख लेते हैं कि कितना रिट्रेसमेंट हुआ, तो, तो काफ़ी अच्छा रिट्रेसमेंट हुआ था और उसके बाद अभी स्टॉक रनअप दिखा रहा है। और सभी टाइम फ्रेम के ऊपर अगर मैं चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूं तो खुला आकाश है ये स्टॉक के लिए, ठीक है। It's okay कि भाई जहां से रिकमेंडेशन दिया था वहां से भी काफ़ी अच्छा बढ़ चुका है, और एकदम लोअर लेवल से भी अगर मैं बात करूं तो लोअर लेवल से भी स्टॉक्स में 50-60% का रनअप ऑलरेडी दिखा दिया है। But this is not end, right. यहाँ से ये स्टॉक के अंदर और भी हायर लेवल्स दिखाने के फुल चांसेस है। मेरे हिसाब से अगर ये स्टॉक्स आने वाले दिनों में थोड़ा लोअर लेवल दिखाता है, 1520 के आसपास अगर ये स्टॉक्स आपको दिखाई दे जाए, 1520 से लेके 1500 की रेंज में अगर ये स्टॉक्स आपको दिखाई दे जाए तो किसी को फ्रेश न्यू लॉन्ग पोजीशन भी अगर बनानी है तो बना सकते हो। और उस टाइम पे आपको क्लोजिंग बेसिस के ऊपर स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंटेन करना पड़ेगा, वह है 1475 रुपीज़ का। तो मेरे हिसाब से गोदरेज प्रॉपर्टी के अंदर करंट मार्केट प्राइस से थोड़ा करेक्शन हमें देखने को मिलता है, तो एक कैलकुलेटेड रिस्क अगर लेना है तो हम ज़रूर से ले सकते हैं। और जो स्टॉप लॉस बताया है वो स्टॉप लॉस आप लोगों को फॉलो करना है। स्टॉप लॉस नहीं फॉलो करोगे तो फिर फंस भी सकते हो। ट्रेडिंग करना है तो स्टॉप लॉस के बिना कोई कामकाज होता नहीं है। Small stop loss is much better than big loss, ठीक है। तो गोदरेज प्रॉपर्टी के अंदर प्राइस एक्शन जरूर से देखिएगा। ऑलरेडी बाय करके रखा हुआ है तो भी होल्ड कर सकते हो। जो स्टॉप लॉस बताया वो स्टॉप लॉस के साथ होल्ड कीजिए आप लोग। चार्ट के स्ट्रक्चर रियली में बहुत ही बढ़िया है और काफ़ी करेक्शन हो गया है। काफ़ी कंसोलिडेशन होने के बाद अभी ये स्टॉक्स थोड़े हायर लेवल दिखा रहा है, तो काम करके ज़रूर से देखिएगा और मेरे लेवल के ऊपर प्राइस एक्शन भी ज़रूर से आप लोग देखिएगा दोस्तों।